Hello, this question is from 2078 Kartik. इस क्वेश्चन में हमें कहा गया है the bob of three metre pendulum. वैसे तो इस क्वेश्चन में यहाँ पे इफ़ आप क्वेश्चन देखोगे एग्जाम वाला ioe सिलेबस में, तो यहाँ पे टू लिख दिया गया है और यहाँ पे थ्री लिख दिया गया है। तो मैंने चूज़ किया है थ्री को। ये दोनों ही एक ही नंबर होना चाहिए था, लेकिन वहाँ पे यहाँ टू लिख दिया है और यहाँ पे three. So I chose three and according to that the bob of 3 meter pendulum describes an arc of circle in a vertical plane. ये जो सर्कल सा बना हुआ है यहाँ पे, ये pendulum bob है और इसका distance from this point is 3 metre. If the tension in the cord is 2 times the weight of the bob of the position shown. इसका मतलब ये है इस bob में जो टेंशन लग रहा है, टेंशन टी जो इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में वो है 2 times of the weight of the bob. Weight मतलब क्या होता है? Mass into gravity. Weight is always mass into gravity. और मास कितना दिया हुआ है? एम के जी, और ग्रेविटी का मतलब ऑब्वियसली 9.81 या फिर 10 भी ले सकते हो। तो tension equals to 2 times of the weight of the bob. Okay, find the velocity and acceleration of the bob in that position. तो हमें फाइंड क्या करना है? वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन। और यहाँ पे सिंपली दे दिया गया है bob, bob का मास है m, distance from this point is 3 metre and the angle, ये जो वर्टिकल बना हुआ है यहाँ पे वर्टिकल प्लेन, और ये जो bob इस पोजीशन में है, तो इन दोनों के बीच का एंगल जो है that is 30 degree. So after understanding the question we will do the free body diagram. तो फ्री बॉडी डायग्राम में हम इस तरीके से काम करने वाले हैं, जैसे कि यहाँ पे bob है, तो bob ऑब्वियसली यहाँ से अटैच है, इसका जो स्ट्रिंग है यहाँ अटैच्ड है, क्योंकि ये यहाँ से अटैच है तो स्ट्रिंग में एक तरीके का टेंशन क्रिएट हो रहा है। सो इन दिस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में टी अप्लाई होगा। ओके, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है टी। नाउ हमें ऑलरेडी पता है किसी भी, किसी भी ऑब्जेक्ट का जो होता है ना वेट, वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाता है। किसी भी ऑब्जेक्ट का वो किसी भी पोजीशन में हो उसका weight will be in downward direction. M G जो force है उसको हम रिजॉल्व करेंगे। क्यों? क्योंकि इस बार जो हम क्वेश्चन करेंगे वो हम ऐसे वाले में से नहीं करेंगे जो, जो हम करते थे ना, upward direction moving from left to right will be taken positive and upward direction is positive. तो ये क्वेश्चन हम करने वाले हैं दिस डायरेक्शन। ये जो डायरेक्शन होगा दिस विल बी पॉजिटिव और ये जो डायरेक्शन होगा दिस विल बी पॉजिटिव, इस वाले डायरेक्शन में करने वाले हैं। That's why we are resolving M G into two components. M G के साथ यहाँ पे एंगल नोन है, जहाँ पे नोन एंगल होता है वहीं पे कॉस जाता है, that's why M G cos 30 degree. और जहाँ पे एंगल नोन नहीं होता है वहाँ पे साइन होता है। रिमेंबर दिस वेरी क्लियरली। जैसे कि हमें एम जी दिया हुआ है और यहाँ पे एंगल दिया हुआ है, तो एम जी के साथ जहाँ पे एंगल अटैच्ड होता है, एंगल जहाँ पे नोन होता है वहीं पे हम कॉस लगाते हैं, और जहाँ पे एंगल नोन नहीं होता है वहाँ पे साइन होता है। ओके, नाउ ये तो हो गया, हमने किया है force रिजॉल्व। जो force था और जो टेंशन था उसे हमने यहाँ पे लिखा, और जैसे कि एम जी था तो उसे दो कंपोनेंट्स में रिजॉल्व किया। अब यहाँ पे एक और तरीके का force लगेगा, that is और नॉर्मली एंड टेंजेंशियली। क्यों लग रहा है? क्योंकि ये bob है, ये हमेशा रोल होते रहता है, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, ऐसे करके वो स्लो हो जाएगा, फिर वो यहाँ पे जाके स्थिर हो जाएगा। लेकिन अभी के लिए वो यहाँ पे, तो ऑब्वियसली वो इस डायरेक्शन में जाएगा, इस डायरेक्शन में जा रहा है तो वो सर्टेन एक्सेलरेशन के साथ मूव हो रहा है। That's why there is some acceleration which is tangential and normal. तो क्योंकि ये जो bob है ये यहाँ पे मूव हो रहा है, ओके, ये ऐसे करके मूव होगा और ऐसे करके ऐसे जाएगा, तो ये वाला जो force होगा that is A T, okay. लेकिन अब यहाँ पे इससे जो 90 डिग्री होगा, ये जो bob है ये टेंजेंशियल acceleration यहाँ पे जा रहा है, और जो 90 डिग्री बनेगा A N normal acceleration that will go in this direction, in the direction of tension. जहाँ पे टेंशन जा रहा है वहीं पे ये नॉर्मल जाएगा। ऐसा नहीं कि हर जगह यही फॉर्मूला अप्लाई होगा, लेकिन यहाँ पे क्योंकि bob ऐसे मूव होगा ऐसे करके, तो यहाँ पे इसका टेंजेंशियल force यहाँ जाएगा और उसी से 90 degree will be our acceleration that is normal which will be 90 degree, so in this direction. तो यहाँ पे दो टाइप का force होगा, एक तो टेंशन और वेट जिसको हम रिजॉल्व करेंगे, और दूसरा जो acceleration के कारण जो मूव हो रहा है वो bob, that's why ये वाला भी force use हो रहा होगा। If you have confusion कि हम ये वाला साइन क्यों नहीं यूज़ कर रहे, जो अपवर्ड जो जाता है force और जो लेफ्ट टू राइट जो डायरेक्शन है वो उसको हम क्यों नहीं यूज़ कर रहे, so let me remind you, हम उसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे उसे अप्लाई कर देंगे, लेकिन यहाँ पे जो है ये ए टी, ये तो हमेशा यही डायरेक्शन में रहेगा, तो इसको तो रिजॉल्व करना पड़ेगा। जो ए टी है और ये ए एन है उसको हमें रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो ए टी अगर हम यहाँ पे कर दें, ठीक है, यहाँ पे एक लाइन बना, ये हमारा 30 डिग्री हो जाएगा। जस्ट सपोज यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे और ये हमारा 30 डिग्री हो गया मान लीजिए, तो A T will resolve in two forces, और यहाँ पे क्या हो जाएगा A T cos 30 degree और डाउनवर्ड में हो जाएगा हमारा A T sine 30 degree. वैसे ही ए एन है तो ए एन का यहाँ पे 30 डिग्री होगा, तो ए एन यहाँ पे हो जाएगा ए एन कॉस 30 डिग्री और इधर जो force लगेगा that will be A N sine 30 degree. अब इसे रिजॉल्व, acceleration को हम जब रिजॉल्व कर देंगे तब आप जब कैलकुलेशन करिएगा, आप ये भी ट्राई करके देखिए, कैलकुलेशन करिएगा, there will be lots of problem, क्योंकि ए एन और ए टी का वैल्यू पता है नहीं, तो जो इक्वेशन बनेगा उससे जो रिजल्ट आएगा उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर आप ए एन और ए टी को रिजॉल्व करने लग जाओ, क्योंकि इसका हम पोजीशन चेंज नहीं कर सकते हैं, because ये जो bob मूव हो रहा है ये इस डायरेक्शन में मूव हो रहा है, that's why इसका पोजीशन तो हम चेंज कर नहीं सकते, इसको रिजॉल्व ही करना पड़ेगा।
दैट्स वाई हम अपने कन्वीनियंस के लिए ये डायरेक्शन ले रहे हैं, ये वाला पॉजिटिव और ये वाला पॉजिटिव। आप ये वाला भी ट्राई कर सकते हो, ये वाला ट्राई करके एम जी जैसा था वैसा ही रह जाएगा और टी रिजॉल्व होगा इफ आप ये वाला डायरेक्शन लोगे। लेकिन ए एन और ए टी जिसका कि कोई भी वैल्यू नहीं है उसको भी रिजॉल्व करना पड़ेगा और उससे ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट होगा। That's why for your convenience take this direction, ये वाला डायरेक्शन और ये वाला डायरेक्शन, उससे सॉल्यूशन ज़्यादा ईजिली बनेगा। Now after the free body diagram जो भी हमने force रिजॉल्व किया था अब उसको यूज़ करेंगे एंड acceleration का वैल्यू लाएंगे। That's why force in tangential direction, सबसे पहले जो टेंजेंशियली जो force लग रहा था इन दिस डायरेक्शन, bob किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, in this direction, that's why tangential, और उससे 90 degree will be our normal. सब then summation F T मतलब force in tangential direction in this direction will take in positive, then M G sine 30। आप ये वाला फिगर देखो, ये वाला फिगर में ये वाला डायरेक्शन, दिस डायरेक्शन, यहाँ पे भी कोई नहीं है, एक ही ये है और यहाँ पे एक ही वैल्यू है, A M G sine 30 degree. That's why यहाँ पे हो जाएगा summation F T equals to M G sine 30 degree. तो टेंजेंशियली जो force आ रहा है that is mass into A T, that is acceleration in tangential direction. Summation in F T in second case that equals to M into A T, acceleration in tangential direction. तो ये जो दो टर्म्स है that will be equal, why summation F T या समेशन एफ टी, दोनों force जो है टेंजेंशियली अप्लाई हो रहा है, that's why this both will be equal. तो कंबाइनिंग 1 एंड 2, अब इक्वेशन नहीं भी करके आपको डायरेक्टली अगर समझ में आ रहा है, आपको डायरेक्टली दिमाग में आ रहा है कि ये कैसे हो रहा है, तो इक्वेशन मत बनाओ, डायरेक्टली लिख दो। Okay, M G sine 30 degree equals to M A T, acceleration in tangential direction. So A T equals to simply M M cancel करो, जी का वैल्यू 9.81 into sine 30 degree 4.905, और you can also write 4.91 metre per second square. Acceleration का जो यूनिट है that is metre per second square. Now force in normal direction, अब किसका टर्न है, ये वाला, ये जो नॉर्मल हमारा जो bob है ये टेंजेंशियल यहाँ पे जा रहा है acceleration और यहाँ पे जो है that is our normal. तो नॉर्मली कौन कौन सा force है उसको रिजॉल्व करके हमारा वैल्यू आएगा, उससे हम acceleration निकालेंगे। जब हमने रिजॉल्व किया तो दो force है यहाँ, एक तो टेंशन है जो स्ट्रिंग से अटैच है, हमारा bob से स्ट्रिंग से अटैच है, वहाँ पे टेंशन क्रिएट हो रहा था ऑब्वियसली टेंशन, और bob का जो मास है उसको जब हमने रिजॉल्व किया तो दूसरा force क्या आया था, M G cos 30 degree. So अगर आप देखो तो मैंने किस चीज़ को पॉजिटिव लिया है, दैट इज़ दिस डायरेक्शन, मैंने ये वाले डायरेक्शन को पॉजिटिव लिया है, so T will be positive. और यहाँ पे जो अपोजिट डायरेक्शन जा रहा है जिसको मैंने पॉजिटिव नहीं लिया तो obviously this will be negative, तो T minus M G cos 30 degree. और जो दूसरा केस है, दूसरे केस में नॉर्मल force इस डायरेक्शन में जा रहा है जिसको कि हमने पॉजिटिव माना है, उसी डायरेक्शन में नॉर्मल acceleration जा रहा है, दैट्स वाई जो हमारा force होगा that will be M into A N, acceleration in normal direction into mass that is equals to force. So And summation F N equals to M into A N, acceleration in normal direction. So combining both of them, T minus mg cos 30 equals to M A N. और टेंशन क्वेश्चन में क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है tension is 2 times the weight of the bob, 2 times the weight of the bob. तो वेट मतलब क्या हो गया हमारा, W equals to M G और 2 times, so 2 into M G minus M G cos 30 degree equals to M A N. तो ऑब्वियसली हम इस पर जो कॉमन है मैंने एम को कैंसिल कर दिया, 2 into nine point eight one minus, और यहाँ पे क्या बचा, एम कैंसिल तो G cos 30 degree, that's why 9.81 cos 30 degree equals to A N, then A N equals to 11.13 meter per second square. Now after the calculation of tangential acceleration and normal acceleration, net acceleration equals to tangential acceleration square plus normal acceleration square, and जब हम वैल्यूज रखेंगे that is equals to 12.16 meter per second square. Finally velocity of the bob denoted by v equals to root under radius into acceleration, net acceleration. तो जब भी हमारा कोई भी acceleration that is used in circular motion, यहाँ पे bob जो है वो एक तरीके से आप देखो तो वो सर्कुलर टाइप से मूव कर रहा है, ऐसे करके मूव कर रहा है, एक आर्क बना रहा है, that is in circular motion. So in circular motion there is always the use of centripetal acceleration, and centripetal acceleration का formula that is a equals to v square by r, या फिर आप ए सी भी दे सकते हो। तो centripetal acceleration equals to v square by r, तो obviously v equals to A C into r, root under A C into r, वही यहाँ पे लिखा है मैंने, रूट अंडर नेट एक्सेलरेशन जो आया था वो हो गया, और जो रेडियस है वो, तो रेडियस हमारा कितना था, you can see here 3, यहाँ पे 3 है, 3 इंटू एक्सेलरेशन कितना आया था 12.1 c, that is equals to 6.04 meter per second. So the velocity of the bob will be 6.04 meter per second.